सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजों की बहाली के लिए उसके खिलाफ बदलने की मांग को लेकर पहले से समता परिषद की ओर से कार्यक्रम होता रहा है।
जेडीयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष upendra kushwaha ने आज समता परिषद की तरफ से महात्मा ज्योतिबा फुले की जयंती मनाई। इस जयंती के मौके पर upendra kushwaha ने फिर से एक बार देश में जजों की बहाली की प्रक्रिया को लेकर सवाल खड़े किए हैं। जिस तरीके से कॉलेजियम सिस्टम से जजों की बहाली प्रक्रिया है, इसको लेकर upendra kushwaha ने कहा है कि देश का जो निचला वर्ग है, वंचित समाज के जो लोग हैं, वो इस बहाली की प्रक्रिया से अछूत रह जाते हैं, उन्हें मौका नहीं मिल पाता है कि वो इस प्रक्रिया में शामिल हो पाए और जज बन पाए। कुछ लोग पैरवी से जज बन जाते हैं। इस बात को लेकर upendra kushwaha ने सवाल उठाया है कि समता परिषद लगातार इस मामले को लेकर शुरू से अभी तक आवाज़ उठाते आया है और फिर से इसी क्रम में upendra kushwaha ने जजों की बहाली की प्रक्रिया पर सवाल खड़े किए हैं और कहा है कि इस प्रक्रिया को ख़त्म करना चाहिए। जो कॉलेजियम सिस्टम बना हुआ है, इस सिस्टम को अब सरकार को इस सिस्टम को हटाना चाहिए कि और भी जो वंचित समाज के लोग हैं उन्हें जज बनने का मौका मिल सके। इसको लेकर upendra kushwaha ने क्या कुछ कहा है, सुनिए आप।
आज महात्मा ज्योतिबा फूले साहब की जयंती का दिन है। 11 अप्रैल को ही उनकी जयंती है। आज यहाँ हम सब लोग महात्मा फूले समता परिषद की ओर से इस जयंती के अवसर पे उनको याद कर रहे हैं, उनके चरणों में श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। पूरे देश भर में और दुनिया भर में जो इनके विचारों को मानने वाले लोग हैं, अलग अलग नाम से बहुत सारा संगठन है लोगों का, और सब लोग आज के दिन उनको याद करते हैं। उसी क्रम में हम लोग भी आज उनको यहाँ याद कर रहे हैं। और न सिर्फ हम लोग याद कर रहे हैं, बल्कि बिहार की सरकार भी सरकारी रूप से जयंती मनाने का फैसला आज नहीं, 2010 से 11 में ही बिहार सरकार का भी हुआ था और तब से बिहार की सरकार भी कर रही है। महात्मा फूले समता परिषद फूले साहब के विचारों को प्रचारित प्रसारित करने का काम निरंतर करते रहता है और उसी क्रम में जब हम उनको याद करते हैं तो हम लोगों को अंदर से ताकत मिलती है। और महात्मा फूले समता परिषद उनके विचारों के प्रचार प्रसार के लिए कार्यक्रम भी समता परिषद की ओर से होते रहता है और उसी कार्यक्रम के सिलसिले में एक अभियान के रूप में जो कॉलेजियम सिस्टम है, देश से की न्यायपालिका सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जजों की बहाली के लिए, उसके खिलाफ, मतलब उसको बदलने की मांग को लेकर पहले से समता परिषद की ओर से कार्यक्रम होता रहा है और आगे भी एक अभियान के रूप में हम लोग इस कार्यक्रम को समता परिषद की ओर से चलाने वाले हैं, क्योंकि अब बहुत ही आवश्यक है। जब तक आज का जो कॉलेजियम सिस्टम है, जिस सिस्टम से जजों की बहाली होती है, यह सिस्टम रहेगा तब तक गरीबों को, वंचितों को, शोषितों को जितना न्याय मिलना चाहिए उतना न्याय नहीं मिल पाएगा, क्योंकि बहाली की प्रक्रिया ही बिल्कुल गैर प्रजातांत्रिक है, गैर संवैधानिक है। नतीजा है कि कुछ लोग जिनकी पैरवी पहुंच है वही लोग जज बन जाते हैं, अधिकांश लोग। बाकी के जो मेरिट वाले विद्यार्थी हैं, चाहे किसी जात के हों, किसी धर्म के हों, OBC, SC, ST तो छोड़ दीजिए, जो सामान्य जाति के भी हैं, ब्राह्मण परिवार का ही क्यों ना हो, कोई नौजवान अगर मेरिटोरियस विद्यार्थी है और जज बनना चाहता है तो कॉलेजियम सिस्टम के कारण उनके जज बनने का कोई उपाय नहीं है अगर उसके पास कोई पैरवी नहीं हो, पहुंच नहीं हो। तो वर्तमान जो कॉलेजियम सिस्टम है उसकी जगह हम लोग यही चाहते हैं कि जैसे और बहाली होती है IAS लोगों की, IPS लोगों की, उसी तरह की खुली प्रतियोगिता जज की बहाली के लिए भी हो जाए। हम कोई पक्षपात की बात नहीं कर रहे हैं, हम कोई विशेष किसी को मदद, कोई जो संविधान नहीं कहता है उससे ज़्यादा कोई दे दे, इसकी बात हम नहीं कह रहे हैं। हम कह रहे हैं कि खुली प्रतियोगिता से जजों की बहाली हो। जिस तरह से कलेक्टर के लिए, SP के लिए खुली प्रतियोगिता होती है, कोई भी बैठता है एग्जाम में, जो कम्पीट करता है उसकी बहाली होती है, उसी तरह से हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी बहाली होनी चाहिए। इस बात को लेकर निरंतर संघर्ष चलते रहा है और आगे भी कार्यक्रम चलेगा। तो आज के दिन महात्मा फूले साहब को याद करते हुए हम इसी संकल्प को फिर से दोहराते हैं कि उनके विचारों को आगे बढ़ाने के काम में हम सब लोग लगे रहें।